Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में शिक्षक और कर्मचारियों का वेतन अब बढ़ेगा। ये जो है अप्रैल मंथ, इसी महीने से सैलरी बढ़ा दी गई है teachers के लिए भी और नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए भी। कई सालों से कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों में सैलरी बढ़ाई ही नहीं जाती है। हालांकि ये गवर्नमेंट स्कूल है, सरकारी स्कूल है, लेकिन इस बार राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने मिलकर डिसीजन लिया है, क्योंकि बहुत सालों से सैलरी नहीं बढ़ी है, छः पाँच छः सालों से। तो अप्रैल 2024 से सैलरी को बढ़ा दिया गया है। तो करंट सैलरी कितनी मिलेगी teachers पोस्ट के लिए और नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए, वार्डन के लिए, ये डिटेल्स हम चेक करेंगे। अपडेट कहाँ से आ रही है वो भी देखेंगे। कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय की अगर बात करें तो ये प्योरली गवर्नमेंट स्कूल है, सरकारी स्कूल है, ये ये प्राइवेट स्कूल नहीं है। और इसमें जो सिलेक्शन होती है teachers की, इसके लिए ना तो एग्जाम देना होता है ना ही इंटरव्यू देनी होती है, डायरेक्ट सिलेक्शन होती है। सिर्फ एप्लीकेशन कर दें, आपका जो भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन है या फिर एक्सपीरियंस है, नहीं भी है एक्सपीरियंस, फ्रेशर भी इसमें अप्लाई करते हैं। तो एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बेसिस पे अगर आप मेरिट लिस्ट में आ जाते हैं तो डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ज्वाइनिंग दे, दे दी जाती है। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है यहाँ पर शिक्षक बनना। और परमानेंट तो नहीं होते बट कॉन्ट्रैक्ट के teachers को रीन्यू करते जाते हैं हर साल। तो अब जो नई सैलरी मिलने वाली है वो देख लेते हैं। अप्रैल मंथ से उसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया नई सैलरी स्ट्रक्चर को। कस्तूरबा के शिक्षक कर्मचारियों का वेतन 10% बढ़ा, एक अप्रैल से लागू होगा। ग्यारह हजार कर्मचारी होंगे लाभान्वित। तो जो पहले से काम कर रहे हैं, जो नए आएंगे, उन सभी के लिए ये हो गया। पहले से जो काम करें उनका भी बढ़ेगा, नए जो कैंडिडेट्स ज्वाइन करेंगे उनको भी नई सैलरी पे ज्वाइनिंग मिलेगी। तो बात हो रही है उत्तर प्रदेश की। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में बाहरी राज्य के कैंडिडेट्स भी अलाउड रहते हैं अप्लाई करने के लिए। रेसिडेंस तो फ्री ऑफ कॉस्ट दी ही जाती है, सैलरी कम रहती है फिर भी ठीक है। हिंदी मीडियम के कैंडिडेट, इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट जो भी पढ़ाना चाहते हैं, रेसिडेंस फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। पहले मील्स भी फ्री ऑफ कॉस्ट होते थे, अभी मील्स का जो भोजन है उसका पता नहीं मुझे इतना एग्जैक्टली, जो काम करे वो कैंडिडेट अपडेट दे सकते हैं, पर रेसिडेंस फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है। तो उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। प्रदेश के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालयों के शिक्षकों व कर्मचारियों को केंद्र व प्रदेश सरकार ने बड़ा तोहफा दिया। इन विद्यालय के शिक्षकों व कर्मचारियों के वेतन में नए शैक्षणिक सत्र 2024-25 से 10 प्रतिशत वृद्धि पर सहमति दे दी गई है। यह एक अप्रैल से प्रभावी होगा, मतलब ये जो मंथ शुरू हुआ अभी से सैलरी बढ़ा के मिलेगा। इससे शिक्षकों कर्मचारियों के वेतन में 600 से लेकर 3000 रुपए तक की वृद्धि हो जाएगी। इससे पहले 2018 मतलब 6 साल से एक ही सैलरी पे काम करे, मतलब मैं खुद 3-4 साल से वीडियोस बना रही हूँ तो मुझे बहुत अजीब लगता है कि 4 साल से सैलरी बढ़ी ही नहीं है। तो इसमें अब जो है ना क्या सैलरी है देख लेते हैं।
वार्डन के लिए पहले दी जाती थी twenty seven thousand five hundred rupees per month salary, जिसे बढ़ा के अभी थर्टी थाउजेंड टू फिफ्टी कर दिया गया है। प्लस जो है रहने की सुविधा, खाने की सुविधा मुफ्त रहेगी। फुल टाइम teachers के लिए पहले बाईस हज़ार होते थे, अभी चौबीस हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ देंगे। पार्ट टाइम teachers के लिए लिखा नहीं है, नाइन थाउजेंड देते, नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड देते, तो अब शायद ट्वेल्व या थर्टीन थाउजेंड देंगे ऐसा, क्योंकि लेखाकार या एक हज़ार जो लिखा ना, ये गलती से लिखा है। लेखाकार अकाउंटेंट के लिए टेन थाउजेंड है तो थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड किया, तो जो पार्ट टाइम teachers हैं उनको, उनके लिए भी थर्टीन थाउजेंड के अराउंड कर दिया है। उर्दू टीचर को पहले फोर्टीन थाउजेंड देते थे, अभी sixteen thousand four hundred eight rupees देंगे। नॉन टीचिंग में हेड कुक को पहले फाइव थाउजेंड देते थे या सिक्स थाउजेंड, अभी eight thousand five hundred seventy seven. Assistant cook को six thousand four hundred thirty three अब देंगे। चौकीदार वगैरह को six thousand four hundred ninety eight rupees per month दिया जाएगा सैलरी। तो ये है अपडेट उत्तर प्रदेश से। इसी तरीके से और भी जगह पे आपको हो सकता है कि देखने को मिले कि सैलरी बढ़ी, क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश में सैलरी बढ़ाई तो जहाँ जहाँ भी झारखंड में भी है वहाँ पे भी सैलरी बढ़ा दी जाएगी। अतुल कुमार बंसल, प्रदेश अध्यक्ष, कस्तूरबा गांधी बालिका शिक्षक शिक्षणेतर यूनियन की तरफ से ये अपडेट आई हुई है। लास्ट टाइम 2018 में जो है उसकी सैलरी बढ़ी थी, उसके बाद बढ़ी ही नहीं थी।